दोस्तों कैसे हो, क्या हाल चाल है? स्मार्टफोन लॉन्च के मामले में थोड़ी मंदी चल रही है, मतलब ज़्यादा स्मार्टफोन लॉन्च नहीं हो रहे और जो लॉन्च हो रहे वो उतने अच्छे नहीं है या फिर ज़्यादा महंगे। लेकिन टेंशन मत लो, 2024 यानी 2024 में ज़्यादा बढ़िया स्मार्टफोन लॉन्च होंगे, उनके ऊपर भी हम बात करेंगे। लेकिन आज की वीडियो में हम बात करेंगे 15,000 के नीचे एक ऐसे पांच स्मार्टफोन जिसमें आप अच्छी गेमिंग कर सकते हो दोस्तों के साथ वगैरह। मतलब ये कह लो कि भाई 15,000 के नीचे पांच ऐसे फ़ोन बताऊंगा जिसमें अच्छी गेमिंग होगी, बाकी स्पेक अच्छे होंगे और वो वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन होगा। क्योंकि काफ़ी सारे लोग कमेंट करते हैं भाई तेरह हज़ार रुपये में, पंद्रह हज़ार रुपये में कोई ऐसा फ़ोन बताओ जिसमें अच्छी गेमिंग हो सके। तो उनसे मैं ये कहूँगा कि ये वीडियो देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा कौन सा फ़ोन खरीदना है। तो सबसे पहला स्मार्टफोन है मोटो जी फिफ्टी फोर। इसके ऊपर हमने डेडिकेटेड वीडियो बनाया था, आप में से काफ़ी सारे लोगों ने देखा होगा, जो कि मुझे पंद्रह हज़ार के नीचे बहुत सही फोन लगता है। 6.5 इंचेस का एलसीडी डिस्प्ले, लेकिन 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। डायमेंसिटी 7020 प्रोसेसर है, जो कि इकलौता फोन है इस प्राइस में डायमेंसिटी 7020 के साथ आता है। L P D R four X RAM, U F S two point two की स्टोरेज टाइप का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि मुझे बहुत अच्छी बात लगी। Android 13 out of the box है। तो ओवरऑल अगर हम गेमिंग की बात करें तो मीडियम सेटिंग में ठीक ठाक गेमिंग आप कर सकते हो, जिससे आपको प्राइस के हिसाब से तो शिकायत नहीं होने वाली। बाकी शिकायत तो 5G को लेकर भी नहीं होने वाली, क्योंकि 14 5G बैंड है। इस फोन में बैक साइड में आपको दो कैमरास मिलते हैं, 50 मेगापिक्सल प्लस 8 मेगापिक्सल। जो 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है उसमें आपको OIS मिलता है। भाई बताओ इस प्राइस में आपको OIS मिल रहा है। टेन एटी पी थर्टी एफपीएस में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। अगर मैं इसके कैमरा को ओवरऑल रिव्यू करूं तो ठीक है, मतलब इस प्राइस में ज्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, आपको डिसअपॉइंट भी नहीं करेगा। लेकिन एक जो बढ़िया बात है भाई, छह हजार एम एच की बैटरी मिलती है, तो दो दिन का तो बैकअप मिलेगा। थर्टी वॉट का फास्ट चार्जर है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है और प्राइस भी मुझे काफी सही लगी। Eight GB plus one twenty eight GB variant आपको फोर्टीन थाउजेंड का मिलता है। नेक्स्ट स्मार्टफोन है भाई Redmi 12 5G। इस फोन के बारे में भी हम बहुत बात कर चुके हैं, यूं कह लो कि बात कर करके थक चुके हैं। इसमें आपको 6.79 इंचेस का F H D plus LCD display मिलता है, 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, स्नैपड्रैगन 4 जेन 2 प्रोसेसर मिलता है। अब काफी सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको भाई मीडियाटेक के प्रोसेसर पसंद नहीं आते, तो उनके लिए एक ऑप्शन है। 40 एफपीएस में इसमें भी आप बीजीएमआई खेल सकते हो, बाकी गेम भी मीडियम सेटिंग में अच्छे से खेल सकते हो और Android 13 out of the box मिलता है। लेकिन इसमें 14 5G बैंड्स नहीं, 7 5G बैंड्स मिलते हैं। फोन के बैक साइड में दो कैमराज है, 50 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल, OIS नहीं मिलता। टेन एटी पी थर्टी एफपीएस में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है, पांच हजार एम एच की बैटरी, 18 वाट का चार्जर मिलता है, चार्जिंग स्पीड और थोड़ी फास्ट होनी चाहिए थी, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है और इसका six GB plus one twenty eight GB variant इस टाइम पे आपको साढ़े तेरह हजार का मिल जाएगा। नेक्स्ट है भाई रियलमी की तरफ से Realme eleven X, six point seven two inches का एक बड़ा डिस्प्ले मिलता है, जो कि एलसीडी पैनल है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया है, इसमें भी आपको डायमेंसिटी का प्रोसेसर मिलता है, डायमेंसिटी 6100 प्लस, साथ में L P D R four X RAM, U F S two point two की स्टोरेज मिल जाती है, स्टोरेज टाइप, और Android 13 out of the box है, नो फाइव जी बैंड्स मिलते हैं। इसमें भी अगर गेमिंग की बात करें तो 40 एफपीएस में बीजीएमआई खेल पाओगे, बाकी सारे गेम भी आप मीडियम सेटिंग में अच्छे से खेल पाओगे। फोन के बैक साइड में आपको दो कैमरास मिलते हैं, सिक्सटी फोर प्लस टू, और मेन कैमरा से टेन एटी पी थर्टी एफपीएस में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। अब ओवरऑल कैमरा ठीक है, एवरेज है, लेकिन इसके सैचुरेटेड फोटोज आते हैं। अगर आपको सैचुरेटेड फोटोज से प्रॉब्लम नहीं है, जो सोशल मीडिया पे लोग आज पोस्ट करते हैं, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, शायद आपको इसका कैमरा पसंद भी आ जाए। पांच हजार एम एच की बैटरी, थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जर मिलता है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर है। प्राइस की बात करें तो six GB plus one twenty eight GB variant आपको पंद्रह हजार का मिलता है। नेक्स्ट स्मार्टफोन है भाई लोगों के एकदम एकदम मतलब एकदम ऐसे दिल के करीब के ब्रांड की तरफ से, यानी कि पोको की तरफ से,
ये क्या बात ये क्या बात करता है यार?
जो कि है पोको एक्स फाइव। मुझे पता है, मुझे पता है बहुत सारे लोग ये कंफ्यूजन में रहते हैं, कुछ लोगों को डर भी लगता है कि भाई पोको का फोन मतलब मदरबोर्ड डेड हो जाएगा, लेकिन ये हर केस में नहीं होता। लेकिन नसीब देखो भाई, पंद्रह हज़ार के नीचे सबसे अच्छे स्पेक मतलब परफॉर्मेंस के अलावा बाकी स्पेक अच्छे यही ऑफर कर रहा है। जैसे कि इसमें आपको 6.67 इंचेस का सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलता है। अब एमोलेड डिस्प्ले मतलब कंटेंट वगैरह देखने में मजा आता है, एक्सपीरियंस थोड़ा बेटर रहता है एलसीडी पैनल के मुकाबले, क्योंकि मैंने दोनों पैनल यूज किए, आप में से काफी सारे लोगों ने यूज किए होंगे तो आपको डिफरेंस पता होगा। वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। परफॉर्मेंस इसमें आपको वही घिसा पिटा प्रोसेसर मिलता है, स्नैपड्रैगन 695, जो कि पता नहीं भाई कितने सारे फोन के साथ आ चुका है बीस हजार के नीचे। साथ में L P D R four X RAM, U F S two point two की स्टोरेज टाइप का सपोर्ट मिल जाता है। तो गेमिंग की अगर हम बात करें तो फोर्टी एफ पी एस में गेमिंग कर सकते हो, मीडियम सेटिंग में बाकी गेम भी खेल सकते हो, ठीक ठाक गेमिंग हो जाती है दोस्तों के साथ टाइम पास के लिए अच्छा है। बाकी Android 12 out of the box मिलता है, सात फाइव जी बैंड है, बैंड्स भी थोड़े कम है, और एंड्रॉइड 13 होता तो बढ़िया रहता क्योंकि बाकी सारे फोन एंड्रॉइड 13 वाले। लेकिन ये भी बात है कि ये बाकियों से थोड़ा पुराना है। फोन के बैक साइड में आपको तीन कैमरास मिलते हैं, forty eight plus eight plus two, और मेन कैमरा से टेन एटी पी थर्टी एफ में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। तेरह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। कैमरा ठीक है, आपको निराश नहीं करेगा। और इसमें भी आपको पांच हजार एम एच की बैटरी मिलती है, थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जर दिया है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर है, और इसका six GB plus one twenty eight GB variant आपको फोर्टीन थाउजेंड में मिल जाएगा। लास्ट स्मार्टफोन है अपने लिस्ट का इन्फिनिक्स नोट 30। ये स्मार्टफोन ना भाई बहुत अच्छे पैकेज के साथ आता है। अगर हम गेमिंग को थोड़ा साइड में रख दे तो बाकी सारी चीजें प्राइस के हिसाब से बहुत सही है। इसमें आपको 6.78 इंचेस का एक बड़ा डिस्प्ले मिलता है, जो कि एलसीडी पैनल है, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया है, डायमेंसिटी 6080 प्रोसेसर है, साथ में L P D R four X RAM, U F S two point two की स्टोरेज टाइप का सपोर्ट मिलता है। तो इसमें भी 40 एफपीएस में गेमिंग हो जाएगी, लेकिन आपको एंड्रॉइड 13 तो मिल रहा है, साथ में 14 फाइव जी बैंड्स मिल जाते हैं। और इसमें भाई 108 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया है। हालांकि बाकी दो कैमरा इतने काम के नहीं है, यूजलेस है, लेकिन आप 4K में रिकॉर्ड कर सकते हो, जो कि बीस हजार के नीचे आजकल बहुत कम ही देखने को मिलता है। और 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा, कैमरा ठीक है इसका, लेकिन 5000 एम एच की बैटरी, साथ में 45 वाट का फास्ट चार्जर मिल रहा है, जो कि भाई इस प्राइस पे बहुत बड़ी बात है। साथ में एनएफसी का सपोर्ट है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है और 15000 के नीचे आपको आठ जीबी रैम और दो सौ छप्पन जीबी स्टोरेज मिल रहा है। अब आपके हिसाब से इन पांचों में से कोई आपको बेस्ट लग रहा है तो आप खरीद सकते हो, और इसके अलावा और भी कोई ऑप्शन आपको लगता है जो लिस्ट में होना चाहिए था वो आप कमेंट में बता सकते हो, जिससे किसी और की हेल्प हो सके। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में।